The content of this video is our personal interpretation and analysis of the movie. In the event of any concern about production house or OTT streaming platforms, we are prepared to remove this video. Kindly review the description and contact us via email. Thank you.
तो दोस्तों आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं ZEE5 में आई नई वेब सीरीज Gyaarah Gyaarah को। इस सीरीज का कॉन्सेप्ट थोड़ा नया है, टाइम ट्रैवलिंग से रिलेटेड है और एक मिस्टीरियस मर्डर। आप लोगों को बहुत मजा आएगा, तो ज्यादा देरी नहीं करते हैं, चलिए एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। तो सीरीज के शुरुआत में हमको एक मेला दिखाया जाता है जहां पर हम अलग-अलग तरीके के खिलौने, राइड्स, इसके साथ-साथ एक पलटन को भी देखते हैं जो कि नाच गाना कर रहे होते हैं। उसमें से हम एक आदमी को देखते हैं जो कि अपने बैग से शराब पी रहा होता है। तभी उसका छोटा बेटा आता है उससे कुछ पैसे मांगने के लिए, क्योंकि उसको गेम खेलना था, और उसके पापा उसको दस रुपए दे देते हैं। फिर हम देखते हैं वो बच्चा गेम के सामने जाता है जहां पर उसको एक गोल चक्की को एक प्राइस के ऊपर रखना था तो उसे वो मिल जाता। वो बहुत टाइम तक एक गोरिल्ला मास्क के ऊपर ट्राई करता है पर उसे वो नहीं मिलता। तभी पीछे से एक छोटी बच्ची आता है उसे की उम्र की, वो उस चक्की को गोरिल्ला मास्क के ऊपर डाल देती है और वो प्राइस जीत जाती है। फिर वो छोटी बच्ची वो मास्क उस लड़के को देती भी है पर वो लड़का नहीं लेता, मेल ईगो। फिर वो खिलौना फेंक दे के चला जाता है। उधर से जाने के बाद वो लड़का अपने गुस्से को शांत करने के लिए एक कॉटन कैंडी खरीदता है। तभी वो बच्ची फिर से सामने आती है और उससे कॉटन कैंडी ले लेती है मजाक में ही, पर उस लड़के को गुस्सा आ जाता है और उस लड़की को वो धक्का दे के नीचे गिरा देता है। तभी हम नोटिस करते हैं एक आदमी उस लड़की के पास आता है और उसे एक नया कॉटन कैंडी खरीद के देता है। उस लड़की को वो उठाता है और उसको अपने साथ लेके चला जाता है और वो अपने शरीर पे थोड़ा खुजली भी कर रहा होता है। और ये सब कुछ होते हुए वो बच्चा छुप के देख रहा होता है। और ये पूरा इंसिडेंट होता है रात के सात बजे पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार एक में। फिर उधर से सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि एक मछुआरा नाव चला रहा होता है। नदी में थोड़ी दूर जाने के बाद उसका नाव थोड़ा अटक जाता है। वो फिर हाथ डाल के नीचे साफ करने की कोशिश करता है। तब वो देखता है कि एक गोरिल्ला मास्क सामने उठ के आता है और वो गोरिल्ला मास्क किसी बच्ची के फेस पे लगा हुआ था। फिर उस लड़की के बॉडी को उधर से उठाता है और जब वो उसको किनारे आके उस बॉडी के ऊपर से मास्क हटाता है, वो और कोई नहीं, वही लड़की थी। फिर हमको दिखाया जाता है दो हज़ार सोलह चौबीस अक्टूबर रात के नौ बजे, मतलब उस इंसिडेंट से पंद्रह साल बाद, जहां पर एक न्यूज एंकर कवर कर रही होती है, देश में नया कानून आ चुका है। पंद्रह साल से जो भी अनसॉल्व केस है उनको अभी परमानेंटली बंद करा जाएगा। बहुत सारे राज्यों से प्रोटेस्ट आ रहा है और अभी हम देहरादून में हैं और ये प्रोटेस्ट धीरे धीरे और बड़ा हो रहा है। और इस प्रोटेस्ट में और एक मेन फेस बन के आ रही है संजना तिवारी, जिसकी बेटी आज से पंद्रह साल पहले मर चुकी है। एक गुमनाम मौत उसे मिली। पुलिस ने अभी तक इस केस को सॉल्व नहीं किया, ये एक अनसॉल्व केस है। इस न्यूज को देखते हुए हम समीर भाटिया को देखते हैं जो कि अभी जनरल ऑफ पुलिस है। पंद्रह साल पहले इसके ही देख रेख में ये केस चल रहा था, ये केस का इंचार्ज था।
फिर हम उसी प्रोटेस्ट में युग आर्या को देखते हैं जो कि एक पुलिस इंस्पेक्टर था, फिर भी वो इन प्रोटेस्ट में था। उसको लगता है कि पुलिस की नाकामयाबी है कि 15 साल से ये केस सॉल्व ना कर सका। हमको फिर से थर्ड नवंबर 2001 की सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर हम रात को देखते हैं उस बच्चे के घर में टीवी में दिखा रहा होता है अदिति तिवारी अगवा हो गई। वो हमारे देश के जाने माने लेखक के बेटी हैं। पुलिस ये बता रहे हैं कि फिरौती के पैसा मांगा एक मेडिकल फाइनल ईयर की स्टूडेंट ने। वो लड़का अभी तक 10 लाख मांग चुका है। तभी वो बच्चा अपने पापा से बोलता है कि पापा वो कोई लड़का नहीं, वो लड़की थी जिसके साथ वो बच्ची गई थी। पर उसके पापा तब दारू पी रहे होते हैं। वो इस बात को अनसुना कर देते हैं। दूसरी जगह हम देहरादून के क्लॉक टावर के नीचे देखते हैं कि माँ आर्या से बोल रही होती है, जब तक मेरी बेटी की केस सॉल्व नहीं होगी मैं आमरण अनशन करूंगी, ऑफिस के सामने ही धरने में बैठ जाऊंगी। फिर हम पुलिस स्टेशन में वामिका रावत को आते हुए देखते हैं जो कि एक डीएसपी होती है। वो आते ही अनशन को देखती है, फिर अंदर जाके अपने ऑफिसर्स को बोलने लगते हैं जल्दी ये सबको क्लियर कराओ, ये पूरे देश में चल रहा है। तब वो ऑफिसर बोल देता है कि मैम हम लाठी चार्ज कर दे। तब वामिका उसके ऊपर थोड़ा चीख पड़ती है और बोलती है ये पीड़िता है, विक्टिम के फैमिली है, इनके ऊपर लाठी चार्ज नहीं कर सकते, कभी तो दिमाग का इस्तेमाल करो। वो फिर ऑफिसर से बोलती है कि पंद्रह साल पहले जो भी केस अनसॉल्व थे उसको मेरे सामने ले आओ, उन सबको शट डाउन लिस्ट में डालना है। तब वो ऑफिसर बोलता है आर्या एक नया ज्वाइनिंग है, उसको हमने लगा दिया है उस काम के लिए। दूसरी तरफ हम आर्या को देखते हैं जो कि पुलिस के रिकॉर्ड रूम से साढ़े पंद्रह साल पुराने अनसॉल्व केस को एक जगह इकट्ठा कर रहा होता है। तभी हम देखते हैं कि वामिका के फोन पे उसके मदर का कॉल आ रहा होता है। बहुत टाइम तक वो बचता है, फिर आखिर में वो उठाती है। वही उसकी मॉम सेम बात करने लगी, तुम आज ना बोल के ऑफिस चले गए, तुमको देखने के लिए लड़के लोग आएंगे। तब वामिका बोलती है आपको तो सब कुछ पता है। तभी उसकी मदर बोलती है वो नहीं आएगा, पंद्रह साल हो चुका है। फिर वामिका फोन काट देती है। फिर हम देखते हैं कि आर्या ऑफिस के अंदर आता है और रद्दी की तरह सारे पुराने फाइल्स वामिका के डेस्क पर रख देती है। तब वामिका उसके ऊपर चीख पड़ती है, ये क्या कोई कबाड़ खाना है? तब आर्या भी बोल देता है कि मैम कोई रद्दी नहीं, ये पुलिस की नाकामयाबी है। तब वामिका उससे पूछती है तुमको कभी ना कहीं देखा है, तुम क्या नए ज्वाइनिंग हो? तभी दूसरा ऑफिसर बोल देता है ये तो इंटरव्यू देता है मैम, ये तो पीड़िता के साथ खड़ा रहता है, इनके बहुत चर्चे हैं, पुलिस की जॉब इनके लिए नहीं है, वो पुलिस के नाकामयाबी को और ज्यादा ग्लोरीफाई करता है। ये बात सुनने के बाद आर्या को बहुत गुस्सा आता है और सारा गुस्सा उस ऑफिसर के ऊपर फूटता है। वो एक एक करके बोलने लगता है तुम तो घूसखोर हो, जो तुम वॉच यूज कर रहे हो वो तुम्हारी दो महीने की सैलरी है और तुम्हारे पॉकेट में जो स्लिप पड़े हुए हैं वो स्पा के हैं, इतना पैसे तुम्हारे पास आते कैसे हैं और तुम्हारे घूसखोरी के किस्से इस ऑफिस में सबको ही पता है। वामिका तब उसके ऊपर और चीख पड़ता है और बोलता है तुमको किसने हिम्मत दिया मेरे सामने ऐसे बात करने की, और तुम पुलिस कहलाने के लायक नहीं हो, तुम प्रोटेस्टर के साथ खड़े हो, ये अनसॉल्व केसेस में तुम्हारी भी नाकामी अभी है। और तुम बोल रहे थे ना कि तुम न्यू ज्वाइनी हो, लोगों को अच्छे से परख लेते हो, विक्टिम पीड़ित के साथ तुम खड़े रहते हो, तो उनमें से कोई भी एक केस तुम सॉल्व करके दिखाओ, क्योंकि आपको तो लगता है इतने समय से हम झक मार रहे हैं। फिर आर्या उधर से चला जाता है और हमको फिर से 2001 का सीन दिखाया जाता है और हम सेम पुलिस स्टेशन देखते हैं और हम वही बच्चे को देखते हैं जो कि पुलिस स्टेशन आया था बोलने के लिए कि कोई लड़का नहीं एक लड़की ने उस बच्चे को किडनैप किया है, पर कोई भी पुलिस ऑफिसर उसकी बात सुनने को तैयार नहीं था।
और सब उसको भगा रहे होते हैं। वो एक पर्ची में भी ये सब कुछ लिख के लाया था। भागते हुए इंस्पेक्टर शौर्य से टकराता है और वो पर्ची उधर छोड़ के उधर से वो चला जाता है और वो पर्ची उठा लेते हैं इंस्पेक्टर शौर्य। फिर एक कांस्टेबल उन्हें बोलता है कि एसपी सर आपको बुला रहे थे। एसपी साहब और कोई नहीं, समीर भाटिया ही थे, जो कि तब 2001 में सिर्फ एसपी थे। इस केस को वही इंचार्ज कर रहे थे और सारे लोगों को बोल रहे थे दो तीन दिन हो चुका है, न्यूज में हमारा धज्जिया उड़ रहा है, उसका जो फादर है वो जाना माना लेखक है, चीफ मिनिस्टर से मेरे पास तीन बार कॉल आ चुका है, वो तो मेरे कपड़े उतार ही रहे, तुम लोग भी अलग से उतारो। फिर शौर्य अच्छे से पूरे केस को ब्रीफ करता है। वो फिर बोलता है कि 25 अक्टूबर के रात को 7 से 8 बजे के दौरान ये लड़की दशहरा के मेले से किडनैप हो जाती है। फिर उस दिन रात को 11 बजे इसके पेरेंट्स के पास कॉल आता है एक फिरौती का, 5 लाख रुपए मांगे जाते हैं। वो 5 लाख रुपए जमा भी कर देते हैं। फिर उनका कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। फिर ये लोग पुलिस में कंप्लेन दर्ज करते हैं। फिर जब हम फोन कंपनी से पता करते हैं कि ये नंबर किसका है, हमको तो पता चलता है देहरादून मेडिकल कॉलेज में फाइनल ईयर के स्टूडेंट राघव नौटियाल का ये नंबर है, पर उसका नंबर बंद आ रहा है और आउट ऑफ रीच, उसके पास हम पहुंच नहीं पा रहे, वो गायब है, हम कोशिश कर रहे हैं। और इसी बात पे भाटिया भड़क जाता है और बोलता है कब तक कोशिश करोगे मेरी नौकरी जाने के बाद, और उसके ऊपर वो चीख पड़ता है। फिर हम देखते हैं तभी एक कांस्टेबल आता है अंदर और बोलता है अदिति तिवारी की बॉडी मिली है नदी किनारे, और सारे लोग तब शौक हो जाता है, शौर्य भी। फिर वो लोग मॉर्चरी पहुंचते हैं और उनके मम्मी पापा बहुत रो रहे होते हैं और वो शौर्य को ब्लेम कर रहे होते हैं कि आप लोग क्या कर रहे थे, मेरी बेटी मारी गई, राघव नौटियाल अभी भी पकड़ा नहीं गया। शौर्य के पास कोई जवाब नहीं था। उसके मम्मी पापा के आंखों में आंसू देख के वो भी बहुत इमोशनल हो जाता है। फिर उधर से सीधा शौर्य अपने ऑफिस में आता है और फाइल पटक देता है। उसका दिमाग नहीं काम कर रहा था। तब वो नोटिस करता है कि उसके कंप्यूटर में एक स्टिकी नोट चिपका हुआ है जिसमें लिखा हुआ था 3 नवंबर पंचौली टेक्सटाइल मिल, और उसके साइड में ही एक वॉकी टॉकी पड़ा हुआ था। फिर हम शौर्य को देखते हैं जो कि अदिति की केस फाइल को हाथ में लेता है और गाड़ी में वो जाने ही वाला था, तभी ऑफिस में वामिका आती है। वो बोलती है कि आज से मैं पोस्ट संभालने वाली हूँ। शौर्य तब उसके तरफ देखता है और कुछ भी नहीं बोलता, उसके कंधे पे हाथ रखता है और बोलता है आज उतना खुशी का भी दिन नहीं है मेरे लिए, पर तुम्हारे लिए बहुत खुशी का दिन है, मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ। ये बोल के वो बाहर चला जाता है। इन दोनों में कुछ ना कुछ तो केमिस्ट्री जरूर है। फिर हम फॉरेंसिक एक्सपर्ट को देखते हैं जो कि भाटिया को बता रही होती है कि डूबने से मौत नहीं हुई है, मौत हुआ है गला दबाने से, और लड़की के शरीर में डिटर्जेंट में यूज होने वाला एक केमिकल भी मिला है। फिर वो चले जाने के बाद शौर्य और दूसरे ऑफिसर पे वो चीखता है और बोलता है ये केस मुझे सॉल्व चाहिए, राघव नौटियाल को कहीं से भी पकड़ के लाओ। तब शौर्य बोलता है कि राघव नौटियाल ने सर ये नहीं किया, वो एक स्टेट टॉपर है, इतनी गलती तो वो नहीं करेगा कि खुद के फोन से ही वो कॉल कर दे। फिरौती के सिर्फ उसने 5 लाख मांगे। जब इस लड़की की मौत हुई उसके बैंक में 10 लाख रुपए थे, तो वो 5 लाख रुपए क्यों मांगेगा, इतना छोटा रकम, जरूर उसको कोई फंसा रहा है, वो लॉ और हाँ, हमने इसका लास्ट कॉल भी ट्रैक किया जब उसका फोन ऑफ हुआ। वो लास्ट में एक आदमी को कॉल किया जो कि हमारे हिट लिस्ट में भी है, मोंटी तोमर, जो कि ड्रग डीलर है। हमको इस ड्रग वाले एंगल को इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए। तब भाटिया उसके ऊपर चीख पड़ता है और ये बोलता है ये कोई किडनैपिंग का केस नहीं रहा, अब ये हो चुका है मर्डर का केस, जल्द से जल्द केस को सॉल्व करना पड़ेगा। सारे लोग जिस तरफ काम कर रहे हैं तुम भी उसी तरफ काम करो, राघव नौटियाल को ढूंढो, ड्रग वाला एंगल मत लाओ। और उसको बहुत इंसल्ट करता है। तब वो बाहर जाने लगता है तो दूसरा ऑफिसर आता है और बोलता है कि तुम हमारे साथ काम करो तो ही केस को सॉल्व कर पाएंगे और सर की बात कभी कभी सुन लिया करो। तब शौर्य उसके ऊपर चीख पड़ता है और ये बोलता है तुम उनकी चाटते होंगे, मैं नहीं, मैं इस केस को अकेले ही सॉल्व करूंगा। ये बोलने के बाद वो ऑफिस से निकलता है और जीप के अंदर बैठता है। तभी वही बच्चे का पर्ची उसे मिलता है जहाँ पर लिखा हुआ है कि उसको किसी लड़के ने नहीं, एक लड़की ने किडनैप किया है। फिर हम शौर्य को देखते हैं जो कि थोड़ा भेस बदल के हुए ड्रग डीलर के पास जाता है और ड्रग मांगता है और वो इधर उधर के बातें करके नौटियाल के बारे में पूछने लगता है। तभी इन लोगों को शक हो जाता है और वो गन निकाल लेता है। फिर उन सारे लोगों में फाइट होता है और शौर्य एक एक करके सबको बहुत पीटता है और आखिर में वो तोमर को पकड़ता है और उसका हाथ मरोड़ के वो पूछता रहता है कि नौटियाल को तू कैसे जानता है। वो धीरे धीरे सब कुछ बताता है। ये बोलता है कि नौटियाल सिर्फ मुझसे एक बार ही मिला है, उसकी गर्लफ्रेंड ये सब कुछ करा करता था, मतलब ड्रग वो कॉलेज में बेचा करते थे। शौर्य फिर ये पूछता है कि लास्ट टाइम तुम लोग कब मिले थे जब उसने तुमको पैसा देके ड्रग लिया था। तोमर फिर वही टेक्सटाइल मिल के बारे में बताता है जिसकी स्टिकी नोट हमने शौर्य के टेबल में देखा था। फिर से हम 2016 में शिफ्ट होते हैं और हम देखते हैं कि आर्या अदिति की केस फाइल को इन्वेस्टिगेशन कर रहा होता है क्योंकि वामिका ने उसको बहुत ही इंसल्ट किया, उसने इस बात को ईगो में ले लिया। वो सब कुछ रिसर्च कर रहा होता है और दूसरी जगह हम देखते हैं शौर्य को जो कि टेक्सटाइल मिल पहुंचता है। आर्या को भी धीरे धीरे सब कुछ पता लगने लगता है कि कैसे उसकी मौत हुई, डिटर्जेंट जैसे पाउडर उसके बॉडी में मिला, सब कुछ। फिर हम देखते हैं कि पुलिस स्टेशन में लाइट चली गई है और बाहर तूफान चल रहा होता है। और दूसरी जगह 2001 वाले सीन में हम देखते हैं कि शौर्य टेक्सटाइल मिल के बाहर खड़ा हुआ था, उसमें ताला लगा था, सरकार द्वारा वो बंद करा गया है। शौर्य फिर उसको तोड़ के अंदर जाता है, वो उसको तोड़ता है। फिर 2016 में हम देखते हैं कि खिड़कियां जोर जोर से आपस में टकरा रहे थे, लाइट भी तब जल बुझ रहे थे। और दूसरी जगह हम वामिका को देखते हैं जो कि पुराने दिनों की फोटोज वाले एल्बम को देख रही होती है, जहां पर वो शौर्य और उसके फोटो को कटआउट करके अपने डायरी में रखे हुए थी। फिर शौर्य मिल के अंदर देखता है कि छोटे बच्चों का एक खिलौना। फिर वो धीरे धीरे जब आगे जाता है वो शॉक हो जाता है। इधर वो देखता है कि राघव आर्य की बॉडी पड़ी हुई है और उसके हाथ में एक सिरिंज भी लगा हुआ है। तभी हम देखते हैं घड़ी में ग्यारह बज के ग्यारह मिनट और ग्यारह सेकंड होने वाले थे और जब ये हो जाता है तब मानो इल्यूशन क्रिएट होता है और दोनों टाइम जोन में एक मीडियम क्रिएट होता है। और हम देखते हैं कि शौर्य को बॉडी मिलने के तुरंत बाद वो वॉकी टॉकी ऑन करता है और बोलता रहता है मैं शौर्य बोल रहा हूँ टेक्सटाइल मिल से, और इधर हमको नौटियाल की बॉडी मिल चुका है। और वो बात सीधा टेलीपोर्ट होके मानो आ रहा था 2016 के टाइम जोन पे और एक अनयूज्ड एरिया के वॉकी टॉकी से वो आवाज आ रहा था जो कि आर्या के बिल्कुल पास था। वो फिर गेट को खोलता है और धूल मिट्टी लगे हुआ एक वॉकी टॉकी उठाता है जहाँ पर सिग्नल आ रहा था और दूसरे छोर पे था शौर्या। वो उससे बोलता है कि हमको नौटियाल की बॉडी मिल चुका है, अदिति केस की मेन जो सस्पेक्ट है। पर दूसरी तरफ वॉकी टॉकी में आर्या को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि अदिति केस को बंद हुए पंद्रह साल हो चुका है, तो वॉकी टॉकी में कौन है और केस का जो मेन सस्पेक्ट था तब राघव नौटियाल, उसके बारे में कौन बात कर रहा है। वो बार बार हेलो हेलो करता है और कौन हो आप ये पूछता है, आप कैसे जानते हो इसको। तब शौर्या बोलता है ड्यूटी में तू क्या नशा कर रहा है, तूने ही तो मुझे एड्रेस दिया पंचोली टेक्सटाइल फैक्ट्री के बारे में। आर्या कुछ समझ पाता और शौर्य से कुछ पूछ पाता, तभी हम देखते कि शौर्य के सर पे एक रॉड से कोई मारता है और शौर्य नीचे गिर जाता है और तुरंत ही लाइन डिस्कनेक्ट हो जाता है और लाइट आ जाती है। तब ये कांस्टेबल आता है और बोलता है सर आप क्या कर रहे हो, ये जगह कोई जाता नहीं है और वॉकी टॉकी तो कब से खराब पड़ा हुआ है, ये मानो एक एंटीक पीस हो। तब आर्या बोलता है थोड़ी देर पहले ही मैंने बात किया है, कोई शौर्य करके एक ऑफिसर है। तब वो कांस्टेबल हंसता और बोलता है सर ये हो ही नहीं सकता। वो उससे वॉकी टॉकी ले लेता है और पीछे खोल के दिखाता है कि इसमें तो बैटरी नहीं है, अब किससे बात कर रहे हो। तब आर्या को थोड़ा शौक लगता है और वो फिर से अदिति की रिपोर्ट पढ़ता है और उस मिल के बारे में पता करता है और खुद अपने बाइक से चला जाता है उस मिल के तरफ। वो जब मिल के सामने जाता है वो पूरा अबंडन हो चुका था, पूरे मिल के आसपास मानो झाड़ियां उग चुके थे। फिर भी आर्या उसके अंदर जाता है और टॉर्च लेके एक एक कोना देखता रहता है। बीच बीच में उसको डर भी लग रहा था। फिर कुछ चमगादड़ उसे डरा देते हैं और वो एक जगह वो झटके से गिर जाता है। तब जब वो टॉर्च लेके अपने साइड में देखता है, वो देखता है कि स्केलेटन जिसके मानो पूरे मांस निकल चुका है, वो बॉडी पूरा सर चुका है, कपड़े भी फट चुके हैं, चूहे खा रहा है। वो एक मिनट भी उसके अंदर नहीं रहता, वो भाग के बाहर आता है और उल्टी कर देता है। इसी के साथ एपिसोड वन का एक्सप्लेनेशन खत्म होता है। फिर हम उसके बाद का सीन देखते हैं कि असलियत में उधर जो राघव नौटियाल होता है उसके ऊपर एक लड़की ने हमला कर दिया और उसको इंजेक्शन पुश करके बेहोश कर दिया। फिर उसके बॉडी को उधर रखने दिया और हमको आगे दिखाया जाता है प्रेजेंट टाइम में, लाइक 2016 में क्या होता है। आर्या वामिका को कॉल कर देता है और वामिका अपने टीम को लेके अगले दिन आ जाती है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। वो शॉक हो जाती है कि किसी को नहीं पता एक बंद हुए मिल में राघव नौटियाल की बॉडी हमें मिलेगा, पर तुम्हें कैसे पता चल गया। ऊपर से मीडिया प्रेस भी इधर आ गए। वो बोलता है मुझे एक क्लू मिला था, उसके थ्रू ही मैं पहुंचा, पर वो क्लू नहीं बताता। फिर हम आर्या को देखते हैं जो कि अपने रूम में बैठ के खाना बना रहा होता है। तभी फिर से रात के ग्यारह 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 बज रहे थे, लाइक ग्यारह बज के ग्यारह मिनट और ग्यारह सेकंड। तभी फिर से वो ट्रांसमिट ऑन होता है और वॉकी टॉकी एक्टिवेट हो जाता है। तभी हम शौर्य को देखते हैं जो कि घायल था, उसके पेट से बहुत खून निकल रहा था। आर्या शौर्य सर के बारे में पूछता है और अदिति केस के बारे में कि उसका मर्डरर कौन है, पर शौर्य बताता है कि ये मेरा आखिरी ट्रांसमिट है, नेक्स्ट ट्रांसमिट तुमको उन्नीस सौ नब्बे वाले से करना पड़ेगा और मैं अब नहीं रहूंगा, तुम मुझे याद दिलाना और मुझे कॉन्टेक्ट करते रहना। मतलब शौर्य समझ चुका था कि ये ट्रांसमिट कैसे ना कैसे तो होता है, अगर वो इस टाइम ड्यूरेशन में मर जाता है तो जो पिछले टाइम ड्यूरेशन वाला शौर्य है वो जरूर ये कनेक्ट कर पाएगा। और ये केस नाइनटीन नाइंटी से जुड़ा भी हुआ है। और शौर्य का वॉकी टॉकी बंद होते के लास्ट मिनट में वो बोल देता है कि इसके गर्लफ्रेंड ही इसके पीछे जुड़ा हुआ है, उसको इन्वेस्टिगेट करो। आर्या पहले स्टेशन आता है और पता करता है कि शौर्य कौन है और पुराने सारे रिपोर्ट निकालता है। उसको पता चलता है कि शौर्य केस के ऊपर काम कर रहा था, पर ये केस अभी भी अनसॉल्व्ड है।
फिर तुरंत वामिका आ जाती है और उसका कॉलर पकड़ लेती है और बोलती है तुझे कुल्लू के बारे में कैसे पता कि उस टेक्सटाइल मिल में ही उसकी बॉडी मिलेगी राघव नौटियाल की। वो फिर बताता है अदिति के शरीर में जो केमिकल मिले हैं वो टेक्सटाइल मिल में ही मिल सकते हैं, फैक्ट्री में मिल सकते हैं, और हमारे सिटी के बाहर एक ही फैक्ट्री मिल है जो कि सालों से बंद पड़ा हुआ है और केस भी पंद्रह साल पुराना है। मुझे एक गट फीलिंग आया, इसीलिए मैंने चेक करने के लिए गया और मुझे मिल गया। और जो बॉडी मिला है वो राघव नौटियाल का है क्योंकि वही प्राइम सस्पेक्ट था और हमको उसका गर्लफ्रेंड वाला एंगल भी चेक करना चाहिए क्योंकि वो भी कॉलेज में ड्रग सप्लाई करा करती थी और मैं एकदम श्योर हूँ वही किडनैपर है। वामिका पूछती है तुझे कैसे पता? वो बोलता है कि उस दिन मेले में मैं भी था, मतलब वो जो छोटा बच्चा था जो कॉटन कैंडी खरीद रहा था, उस गोले को उस चिंपांजी के मास्क के ऊपर रख रहा था, वो और कोई नहीं आर्या होता है और वो छोटी बच्ची अदिति। मैंने सबको समझाने की कोशिश की, बहुत बार बोला भी, पर कोई मेरे बातों पे यकीन नहीं करता। फिर हम सीनियर्स पुलिस ऑफिसर्स को भी देखते हैं, वो सारे लोग डिस्कस करते हैं और आर्या उन लोगों को सब कुछ बताता है और ये बोलता है अभी उसकी गर्लफ्रेंड एक हॉस्पिटल में नर्स का काम करती है, हमको उसको उठाना चाहिए और उसका लॉकर वगैरह चेक करना चाहिए। दूसरी जगह हम राघव नौटियाल की गर्लफ्रेंड को देखते हैं जो कि न्यूज देख रही थी, क्योंकि न्यूज चैनल के सामने भी आर्या ने सब कुछ कन्फेस कर दिया, लोगों को बता दिया कि उसके खिलाफ हमारे पास स्ट्रॉन्ग एविडेंस है, हम पहुंच रहे हैं। फिर क्या था, पुलिस उसे उठा लेती है और कन्फेशन करने के लिए बोलती है क्योंकि एक दिन बचा हुआ था, ये जो पंद्रह साल वाले केसेस थे वो बंद करने के लिए पुलिस के पास सिर्फ एक दिन थे। पहले तो वो कन्फेस नहीं करती, बाद में सारा एविडेंस दिखाया जाता है कि तुमने जब उसके सर पे मारा था उसने एक आई ग्लास पहना हुआ था, उसके ऊपर तुम्हारा खून है और डीएनए तुम्हारे साथ मैच कर रहा है, इसी के साथ और सारे एविडेंस भी तुम्हारे खिलाफ है। बॉडी इतने सालों से किसी को मिली नहीं इसलिए तुम पकड़ी नहीं गई। आखिर में उसको सच मानना पड़ता है और वो ड्रग के नशे में ये सब कुछ कर रही थी, उसको ड्रग चाहिए था इसलिए उसने अदिति को किडनैप किया एंड फिरौती के पैसे मांगे और वो पैसे राघव नौटियाल के बैंक में आए थे। बैंक में से पैसा जब निकाल के उसको उसने दिया, उसका लालच और बढ़ गया, वो और पैसे डिमांड करने लगी। राघव जब उसको रोकने लगा वो उसको मार दिया और बच्चे को भी उसने नदी में फेंक दिया। लाइक ड्रग के नशे ने क्या क्या करा दिया और इतने टाइम से ये केस अनसॉल्व था। दूसरी जगह हम न्यूज में भी देखते हैं सरकार ने ये लॉ जो है वापस ले ली क्रिमिनल एक्टिविटी के लिए, बाकी सारे चीजों के लिए लागू होता है क्योंकि क्रिमिनल केसेस कभी भी सॉल्व हो सकते हैं, कोई भी आके उसको सॉल्व कर सकता है और कोई भी क्रिमिनल को इसके वजह से कोई भी बेनिफिट नहीं मिलना चाहिए। अदिति की माँ उसको देख के बहुत भावुक हो जाती है और उसे मारने की कोशिश करती है और बहुत रोती है। वामिका उसे संभालती है और आर्या भी रात को कैंडल मार्च में जाता है। फिर से हमको फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि मेले में क्या हुआ था। आर्या का और अदिति का दो पल का जो टाइम था वो फिर से हमको देखने को मिलता है। आर्या भी बहुत इमोशनल हो जाता है। फिर हम वामिका को देखते हैं जो कि शौर्या के घर गई थी। वो घर जाने के बाद उसके पुराने फोटोज को देखती है और उसको पुराने दिन याद आ जाते हैं, कैसे जब वो फर्स्ट ज्वाइनिंग होती है शौर्या ने उसको बहुत अच्छे से संभाला और उसको बोला कि उतना चिंता मत लो, मैं सब कुछ सिखा दूंगा। तब से वामिका के मन में शौर्या के लिए थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर है। फिर प्रेजेंट में हम देखते हैं वामिका उसके पापा से मिलते हैं और वो दोनों बहुत टाइम से बातें करते हैं, मतलब वामिका उसके फादर को जानती है। दूसरी जगह हम वाटिया को देखते हैं जो कि अभी पुलिस हेड है। वो अपने जूनियर से बोलता है इस बंदे ने केस सॉल्व कर लिया, अभी शौर्या के बारे में भी सब कुछ पता चल जाएगा। तूने शौर्या के साथ क्या किया है वो तो सिर्फ हम दोनों को पता है, वो केस बाहर ना आए, इन लोगों को उस केस से भटका के और एक स्ट्रॉन्ग केस दे दो।
फिर हम देखते हैं कोल्ड केसेस के ऑफिस को, जो कि इन लोगों को अलर्ट हुआ था इन सारे केसेस को सॉल्व करने के लिए। जो पुलिस ऑफिसर आता है और बोलता है, तुम लोगों को टाई एंड डाई केस के बारे में पता है, वो अब तक का सबसे स्ट्रॉन्ग अनसॉल्व केस है, तुम लोगों को वो सॉल्व करना चाहिए और इसको हाई प्रायोरिटी में रखो। वो केस के बारे में थोड़ा बताता है। 20 से 25 साल के अंदर लड़कियां जो रात को अकेली निकलते हैं, लाल कलर की कुछ सूट सलवार पहन के, उसके ऊपर ये किलर हमला करता है। उसको पहले गला घोट के मारता है, फिर उसका मेकअप बिगाड़ देता है और उसके हाथ पैर को बांध के उधर ही छोड़ देता है। अभी तक उसने बहुत मर्डर किए हैं, पर हमको कोई भी एविडेंस नहीं मिला, ना गले पे हाथ का कोई निशान मिला। अभी भी ये सारे केस अनसॉल्व्ड है, तुम लोगों को यही सॉल्व करना है बस, क्योंकि तीन साल तक सिर्फ एक किलर एक्टिव रहा, फिर ये सब कुछ करना उसने बंद कर दिया, मतलब किलर अभी भी बाहर ही घूम रहा है। फिर हमको दिखाया जाता है रात को बंजोरिया के जंगल में, जहां पर हम शौर्य को भी देख पाते हैं। ये 1990 के 9 अगस्त वाला सीन है जहां पर शौर्य एग्जिस्ट करता है। दूसरी जगह मारिया को भी देखते हैं जो कि कमरे में होता है और फिर से ग्यारह ग्यारह बजते हैं और वॉकी टॉकी एक्टिवेट हो जाता है। ये लोग जंगल में लाश को ही ढूंढ रहे थे टाई एंड डाई वाले। तभी आर्या फोन उठा के बोल देता है, आप शौर्य अफसर बोल रहे हो ना, पर अभी मैं बंजोरिया के जंगल में हूँ, आप कौन हो? वो बोलता है मैं एसआई आर्या हूँ। शौर्य फिर उसे सल्यूट देता है। तब आर्या बता देता है कि उधर लाश कहाँ मिलेगा, पुल के नीचे, और ये भी बता देता है कि लास्ट केस आपको नवंबर नाइन को मिलेगा, वो आपको मिलेगा हरवाला रेलवे स्टेशन के पीछे। तभी एक मिनट का ट्रांसमिट कट जाता है। कि आर्या को पता था ये कॉल ट्रांसमिट हो रहा है, अब वो हो रहा है 1990 में, और जो भी केसेस थे मतलब टाई एंड डाई वाले, वो हेल्प करना चाहता है कि उन विक्टिम्स को शौर्य बचा ले पहले से ही, क्योंकि वो इधर बैठ के उनको बता रहा है कि कहां पर कब क्या कुछ होगा, तो अगर पास्ट बदलेगा तो फ्यूचर और प्रेजेंट भी बदल जाएगा। कॉल कट जाने के बाद शौर्य के ऑफिसर भी बोलते हैं कि हमको लाश मिल चुका है पुल के नीचे। तब शौर्य को भी वॉकी टॉकी के ऊपर यकीन हो जाता है कि कोई तो उसका मदद कर रहा है और वो सही इन्फॉर्मेशन दे रहा है, मतलब नेक्स्ट खून होगा नौ नवंबर को हरवाला रेलवे स्टेशन में। शौर्य मानो सोच में पड़ जाता है कि ये कैसे हो सकता है, पर ये वाले शौर्य को दो हज़ार एक वाले ट्रांसमिट के बारे में कुछ भी नहीं पता है। शौर्य के लिए बिल्कुल ये सब कुछ नया था, क्योंकि दो हज़ार एक में क्या हुआ उसे नाइनटीन नाइंटी में याद नहीं है, पर आर्या सब कुछ पता है क्योंकि टाइम में वो सबसे आगे है। दो हज़ार सोलह में उसको हर एक टाइम ड्यूरेशन में शौर्य के साथ बात करने से पता चलता है कि वो किस टाइम ड्यूरेशन में है, क्योंकि टाइम के सबके अंत में दो हज़ार सोलह में बैठा हुआ है आर्या। फिर हम प्रेजेंट टाइम में देखते हैं कोल्ड केसेस के यूनिट को, जहां पर हम देखते हैं आर्या बोलता है कि मैंने एक पैटर्न नोटिस किया है, ये जो किलर है ये बदला ले रहा है अपने गर्लफ्रेंड का। वो अपने गर्लफ्रेंड से नफरत करता है या तो उसका ब्रेकअप हुआ है, क्योंकि वो लड़कियों का मेकअप बिगाड़ता है, मतलब उसकी गर्लफ्रेंड बहुत सुंदर होगी और वो हमेशा लाल कलर की चीजें पहना करती होगी। क्या अगर आप पैटर्न देखते हो मैम, हर एक विक्टिम ने लाल कलर की सलवार कमीज नहीं तो टॉप वगैरह पहना होगा और उन्होंने मेकअप भी किया है। किलर ने पहले उनका मेकअप बिगाड़ा, फिर गला घोटा, फिर लाल कलर की चुनरी से या कपड़े से उसका हाथ पैर बांध दिया। फिर हम नाइनटीन नाइंटी में एक लड़की को देखते हैं जो कि दिखने में बहुत ही सुंदर होती है, वो डांस प्रैक्टिस कर रही होती है और उसने भी लाल कलर का ही सब कुछ पहना हुआ था और वो फिर बस से उतर के अपने घर के लिए जा रही होती है। रास्ता बहुत ही सुनसान था, वो अकेली थी, मानो उसका कोई पीछा कर रहा होता है, पर वो लड़की उसे पकड़ लेती है। वो और कोई नहीं शौर्य था।
शौर्य इस लड़की से प्यार करता है। शौर्य ने उसे बोल दिया तुमको ये सब कुछ नहीं करना, तुमको मैंने बोला था कि डिफेंड करना है, कोई भी हो सकता है। एक सीरियल किलर घूम रहा है जो कि लड़कियों का मेकअप बिगाड़ता है और उसके हाथ पैर बांध देते हैं। वो लड़की बोलती है तुम हो ना, कोई चिंता नहीं, तुम मुझे बचा लोगे। फिर शौर्य को याद आता है कि आज 9 नवंबर है, आज हरवाला रेलवे स्टेशन के पीछे और एक मर्डर होने वाला है। शौर्य अपना बाइक लेके तुरंत स्टेशन पहुंचता है और हम उस लड़की को भी देखते हैं जिसका पीछा किलर कर रहा होता है। और दूसरी जगह रात हो चुका था पर कोल्ड केसेस की जगह से आर्या गया नहीं था, वो सारे विक्टिम के नाम वगैरह देख रहे थे। अभी हम देखते हैं अहम वक्त पे शौर्य उधर पहुंच जाता है और वो उस विक्टिम को लेटी हुई पाती है, पर वो अभी तक मरी नहीं, उसको उधर से वो छुड़ा लेता है। और दूसरी जगह हम प्रेजेंट टाइम में देखते हैं राघव के हाथ में जो फोटो था वो फोटो मानो सरवाइव हो जाती है और वो उठ के बैठ जाती है। और जो व्हाइट बोर्ड पे भी फोटो चिपकाई हुआ था कि ये मर चुकी है, अभी उधर लिखा हुआ है कि ये सरवाइव कर गई अटैक से, मतलब शौर्य ने उसे बचा लिया था। आर्या तब पहली बार ये चीज को महसूस करता है कि पास्ट में करी गई कुछ चीजों से प्रेजेंट में फर्क पड़ता है, वो पूरा ही बदल जाता है। फिर हम उस किलर को देखते हैं जिसके डब्बे में लाल साड़ियां थे, कुछ कटे हुए खिलौने के सर थे और एक काले कलर से भरा हुआ डब्बा जो कि उस कटे हुए सर में वो लगा रहा होता है। फिर प्रेजेंट टाइम में हम देखते हैं आर्या वामिका को कॉल करता है और बताता है कि वो मरी नहीं है, जो आखिरी वाला विक्टिम था। वामिका बोलती है मुझे पता है, आज मैं उसके लड़की से ही बात कर रही हूँ, वो वैसे ही नहीं मरी, वो बहुत सालों बाद थोड़ा डिप्रेशन में और कैंसर की वजह से मारी गई, ये सब कुछ रिपोर्ट में है, तुम क्यों ये फोन करके मुझे बता रहे हो। फिर हमको उस दिन का रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर शौर्य उस लड़की को बचाता है। तभी पीछे से एक आदमी उसके ऊपर हमला करता और शौर्य उसका पीछा करता है। भागते भागते उस आदमी को वो पकड़ लेता है और बहुत उसको मारता है। फिर उसको ले जाता है नियरेस्ट थाने पे। थाने के जो बड़े अधिकारी थे उसको जेल में डाल देते और बोलते हैं तू अपना नाम नंबर लिखा के जा और तूने ये केस सॉल्व कर दिया। ये बोलने के बाद वो चला जाता है। शौर्य बहुत ही खुश होता है। तब तभी हम देखते हैं फिर से ग्यारह ग्यारह बजते हैं और दोनों वॉकी टॉकी एक साथ कनेक्ट हो जाते हैं। शौर्य तब शुक्रिया बोलता है आर्या को कि हमने किलर को पकड़ लिया है आपके वजह से। तब आर्या बोलता है वो असली किलर नहीं है क्योंकि केस आज भी अनसॉल्व्ड है, तुमने एक लड़के को पकड़ा था जो कि बेकसूर है और पुलिस कस्टडी में ही उसकी मौत हो जाती है, तो जल्दी जाओ उस लड़के को बचाओ। फिर हम देखते हैं कस्टडी में पुलिस उस लड़के को बहुत मारता है। वो लड़का बोलता है कि मैं बेगुनाह हूँ, फिर भी उसे मारते जाता है और थर्ड डिग्री टॉर्चर करने के बाद वो लड़का मारा जाता है। शौर्य तब उधर पहुंचता है। तभी और एक न्यूज आता है कि उस किलर ने और एक लड़की को मार डाला। तब जो सीनियर ऑफिसर थे वो शौर्य को गाली देता है और उसका लाइसेंस छीनने के लिए बोलता है कि तूने गलत केस में मुझे फंसा दिया, तेरा कोर्ट मार्शल होगा। फिर शौर्य अपना बैज वगैरह दे के उधर से चला आता है और पुलिस हेडक्वार्टर में जाके आर्या को ढूंढने की कोशिश करता है और एक सीनियर ऑफिसर को वो पीट देता है। फिर सारे पुलिस वाले उसके पीछे पड़ जाते हैं पर आर्या उसे नहीं मिलता। मिलेगा भी कैसे, क्योंकि आर्या तो 2016 में बैठा हुआ है। उसने जब उस लड़के को पकड़ा था तब मसूरी बस स्टैंड से एक बस निकली थी और वो बस चली जाती हुई उसे दिखता है। मे बी किलर उसके अंदर ही होगा। फिर वो मसूरी बस डिपो जाता है और बस ड्राइवर से पूछताछ करता है। और दूसरी जगह 2016 के टाइम ड्यूरेशन में भी वामिका ने बस डिपो का पता लगा लिया था। वो बोलती है कि विक्टिम के सारे फैमिली मेंबर से हमको पता चलता है मर्डर होने से पहले उन लोगों ने बस लिया था मसूरी बस स्टैंड से। मतलब मसूरी बस डिपो हमारा मेन जगह हो सकता है जहां पर से हमको कुछ स्ट्रॉन्ग क्लू मिल सकता है। फिर हम देखते हैं कि उनकी पूरी टीम बस डिपो जाती है और पता करती है कि बस ड्राइवर जो 1990 में जो बस चलाया करते थे वो कहाँ पर है। तो उनके पुराने रजिस्टर से उनको उनका नाम मिल जाता है। और दूसरी जगह जब आर्या बस ड्राइवर से पूछताछ करता है तब पुलिस की टोली उधर आ जाता है और उसे उधर से पकड़ के जेल में बंद कर देता है। फिर हम 2016 में देखते हैं जब पुलिस वाले ड्राइवर के घर जाते हैं, वो देखते हैं कि उधर और एक लाश पड़ा हुआ है जो कि एक लड़की की होती है। उसके हाथ पैर बंधे हुए थे। ये लड़की हमको 1990 में भी दिखी थी, मतलब इसको कुछ पता है। और किलर को पता चल चुका है कि पुलिस लोग एक्टिव हो चुके हैं, इसलिए इस लड़की को उसने मार दिया। तभी हम देखते हैं कोल्ड केसेस की टीम जब उधर इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हैं, उधर तब नियरेस्ट स्टेशन के पुलिस ऑफिसर्स भी आ जाते हैं कि ये केस हमारे अंडर आता है। तब वामिका अपनी टीम को पीछे हटने के लिए बोलती है और कुछ एविडेंस के साथ निकल जाती है। और दूसरी जगह हम देखते हैं कि रात हो चुके हैं और ग्यारह ग्यारह बजने ही वाले हैं। एक मिनट का सिर्फ टाइम मिलता है बात करने को। फिर ग्यारह ग्यारह बजते हैं, पर इस बार तो पर इस बार शौर्य जेल में है। उसका वॉकी टॉकी टेबल में रखा हुआ है और पुलिस स्टेशन तब खाली है, रात का टाइम था। और आर्या तब ट्रांसमिट में बोलता है कि ये किलर और एक मर्डर करने वाला है। तभी वो उसका गर्लफ्रेंड का नाम बताता है। शौर्य तब छटपटाता रहता है, वो बोलता है कि उसको बचाना पड़ेगा पर मैं जेल के अंदर हूँ। और दूसरी जगह हम उसके गर्लफ्रेंड को देखते हैं जिसके पीछे किलर पड़ चुका है। शौर्य खुद को गिल्टी फील कर रहा था क्योंकि आज उसका मूवी डेट था, पर वो नहीं जा पाया काम बोल के, क्योंकि शहर में इतने मर्डर हो रहे हैं और उसके साथ होता तो आज उसके साथ ये ना होता। फिर हम देखते हैं शौर्य एक्टिंग करता है मरने की, तो पुलिस लोग आके जब उसका लॉकअप खोलते हैं वो तुरंत उधर से उन लोगों को धक्का दे के भाग जाता है और अपने गर्लफ्रेंड को बचाने के लिए वो तुरंत अपना बाइक लेके चला जाता है। आर्या टाई एंड डाई वाले फोटो को देखता रहता है कि इधर भी प्रेजेंट बदल जाएगा, उसकी गर्लफ्रेंड सर्वाइव कर जाएगी, पर बहुत देर हो चुकी थी। शौर्य जब तक पहुंचता है किलर ने अपना काम कर दिया था, उसने उसके गर्लफ्रेंड को मार दिया था। शौर्य फूट फूट के रोता है और वो अंदर से पूरा टूट जाता है। वो खुद को ही ब्लेम करता रहता है कि वो अगर काम के लिए ना गया होता तो आज उसकी गर्लफ्रेंड जिंदा होती, वो उससे बहुत प्यार करता था। तभी उधर पुलिस आ जाते हैं और शौर्य को उधर से भागना पड़ता है। तब पुलिस ऑफिसर बॉडी को पकड़ के बोलते हैं कि बॉडी अभी भी गर्म है, कातिल आसपास ही होना चाहिए। तभी हम देखते हैं उसी लड़की को जो कि बस डिपो में था और 2016 में उसको किलर ने मार दिया था, वो फिर उस जगह से भागती रहती है। मतलब इसका कोई ना कोई कनेक्शन तो मर्डर के साथ होगा। फिर हमको प्रेजेंट टाइम दिखाया जाता है जहां पर उस लड़की की बॉडी को पोस्टमार्टम करा जाता है। वामिका खून देख के उल्टी कर देती है। तभी हम देखते हैं रूम से बाहर चली आती है और सीढ़ी में बैठ जाती है। फिर से हमको फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहां पर ऐसा है पहले बार खून देख के वो बैठी हुई थी, तभी शौर्य ने उसको संभाला था। फिर हमको प्रेजेंट टाइम में दिखाया जाता है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद वो बताते हैं जो पहले मर्डर हुए थे टाई एंड डाई वाले केसेस पे उनका पैटर्न कुछ अलग है और इसका पैटर्न कुछ अलग है। ये गला दबाने की वजह से नहीं मरी, वो मरी है इनहेल की वजह से। वो सांस नहीं ले पा रही थी, किसी ने उसके मुंह के ऊपर प्लास्टिक डाल दिया था, सांस नहीं ले पा रही थी वो, फिर उसका गला दबाया गया, फिर उसके हाथ पैर बांधा गया। वामिका अपनी टीम को सब कुछ बताती है और ये बोलती है ये दिखाने के लिए कि ये टाई एंड डाई वाला ही केस है, कोई इस चीज को हमारे सामने प्लान कर रहा है कि हमको लगे कि पुराना किलर वापस आ चुका है। तभी वामिका की टीम से एक आदमी बताता है जिस दिन हमने बस ड्राइवर के घर में गया था और जहाँ पर हमको वो लाश मिला, उस दिन उसके सामने से एक बारात जा रहा होगा, कोई ना कोई जरूर वीडियो बना रहा होगा, हो सकता है कि बस ड्राइवर उस वीडियो में आ जाए, हमको कैसेट मंगाना चाहिए। और दूसरी जगह आर्या फिर से बस डिपो जाता है और पूछताछ करता है, पर उसको उधर से कुछ हाथ नहीं लगता। तभी और एक बस ड्राइवर बोलता है कि आप बलवंत और दिलशन मैडम के बारे में पूछना चाहते हो ना, कुछ दिन पहले बलवंत आया था और दिलशन मैम से झगड़ा कर रहा था। दिलशन मैडम तब बोल देती है तेरे बारे में पुलिस को सब कुछ बता दूंगा, और उन दोनों में थोड़ा बहस हो जाता है। और ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन देने के बाद आर्या से वो कुछ पैसा मांगता है। तब आर्या बोलता है पुलिस वाले से ही तू पैसा मांगेगा, और उसे भगा देता है। दूसरी जगह हम वामिका को देखते हैं जो कि उस बस ड्राइवर का दूसरे घर का पता लगा लेता है। तब उसको पता चलता है कि वो किसी हॉस्पिटल में भर्ती है उसके बेटे के साथ। और दूसरे ऑफिसर को वीडियो कैसेट में भी बस ड्राइवर का फोटो मिल जाता है और उन लोगों को हंड्रेड परसेंट शक जाता है बस ड्राइवर के ऊपर। और दूसरी जगह हम आर्या को देखते हैं जिसको पता चलता है कि उसने पहले ही बस डिपो का काम छोड़ दिया था। वो फिर एक गैराज में काम करने के लिए गया। उस गैराज में आर्या जाता है और पता करता है कि ब्रह्मदत्त का इधर ही काम करता है। वो आदमी तब बोलता है काम करता नहीं जी, वो काम करता था, बहुत ही काम चोर है, काम में नहीं आता, और धीरे धीरे उसको डिस्क्रिप्शन देने लगता है। इस जगह तो इन लोगों को पूरा यकीन हो चुका था कि ब्रह्मदत्त ही किलर है, पर आर्या को लगता है कि वो किलर नहीं है क्योंकि जो पैटर्न ये बता रहे हैं ऐसा वो नहीं है। फिर हम देखते हैं कि वामिका हॉस्पिटल पहुंचती है और दूसरी जगह आर्या बाइक चला रहा होता है। वो अपने दूसरे ऑफिसर को फोन करके बताता है कि ब्रह्मदत्त किलर नहीं है, ब्रह्मदत्त की एज अभी 80 का होगा, अगर तुम 15 साल को रिवर्स भी करोगे तब वो बहुत ही मिडिल एज का था और जो खून कर रहा था वो कोई यंग था। और मैंने पता किया है वो ब्रह्मदत्त नहीं है, जो डिस्क्रिप्शन ये लोग दे रहे हैं वो कोई दूसरा आदमी है। गाड़ी चलाते चलाते एक एक्सीडेंट हो जाता है और आर्या नीचे गिर जाता है। तभी Gyaarah Gyaarah बज रहे थे और 1990 में हम देख रहे हैं कि अपने घर में छुप के शौर्य बैठा हुआ था और वो रो रहा था क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड मारी जा चुकी है। तभी दोनों वॉकी टॉकी फिर से कनेक्ट होता है पर वो फोन नहीं उठाता। तभी इधर से आर्या फोन उठाता है और बोलता है क्या आपको बस ड्राइवर के बारे में पता होगा जो बस डिपो में आपको मिला था, उसके साथ कोई ना कोई कनेक्शन होगा। पर आर्या बहुत ही घायल था और एक मिनट का ही कन्वर्सेशन हो पाता उससे पहले ही कट जाता है फोन और शौर्य को लगता है कि बस ड्राइवर ने ही उसके गर्लफ्रेंड को मारा है, इसलिए वो बस ड्राइवर का पता पूछता है लोगों से और उसके घर के तरफ गाड़ी लेके चला जाता है। वो गाड़ी लेके बस ड्राइवर के घर में पहुंचता है पर उधर घर के अंदर कोई भी नहीं था। वो घर में जाके वही डिस्टर्बिंग सामान पाता है, वो साड़ियाँ, कटे हुए डॉल के सर और काले कलर का रंग। वो एकदम श्योर हो जाता है कि बलवंत ने उसके गर्लफ्रेंड को मारा है और वो गुस्से से आग बबूला हो जाता है। दूसरी जगह वामिका हॉस्पिटल के अंदर जाती है और रिसेप्शन में पूछती है कि बलवंत कौन से कमरे में भर्ती है। उसे पता चलता है वो तो भर्ती नहीं है, उसका बेटा भर्ती है और वो रूम नंबर ले लेती है और भागते हुए उस कमरे की तरफ जाती है। दूसरी जगह हम देखते हैं कि शौर्य को बस ड्राइवर मिल चुका था। वो उसे बहुत पीटता है, पीटते पीटते उसको वो जान से ही मारने वाला था।
और हम प्रेजेंट टाइम में देखते हैं कि वामिका कमरे के अंदर आ जाती है और गन पॉइंट में रख के वो देखती है ये तो कोई और है। और जब वो प्रिस्क्रिप्शन देखता है उधर नाम लिखा था बिरजू, जो कि इसका बेटा है। फिर हमको पास्ट में दिखाया जाता है जब शौर्य ब्रह्मदत्त को मार रहा होता है, पीछे से कोई उसका गला पकड़ लेता है एक गमछे से और उसे मारने की कोशिश करता है। वो और कोई नहीं बिरजू होता है। अब प्रेजेंट टाइम लाइन में भी बिरजू को होश आ जाता है और वामिका को वो पकड़ लेता है और उसे मारने की कोशिश करता है। फिर वामिका फाइट बैक करती है और कैसे भी उसके चंगुल से खुद को छुड़ा लेती है। तभी उधर दूसरे पुलिस ऑफिसर एंड आर्या भी पहुंच जाते हैं। तभी पुलिस वाले उसे पकड़ लेते हैं और वामिका बोलती है मुझे पता है कि यही किलर है, ब्रह्मदत्त नहीं, पर ये समझ भी नहीं आ रहा है कि कैसे ये सब कुछ हो रहा है। तभी आर्या बताता है ये मैं बताता हूँ, जब ये बहुत छोटा था वो पहले से डिस्टर्ब रहा करता था कि माँ दूसरी जगह काम करता था और इसके पापा बस डिपो पे। यह हमेशा घर में अकेला ही रहा करता था। वो जब छोटा था तभी से थोड़ा साइको टाइप का था। इसके घर में रोज कलेश हुआ करते थे। इसके बाप इसके माँ को मारा करता था और ये छुप के सब कुछ देखता था और डॉल के सर निकाला करता था। वो गुस्से से कुछ कर नहीं पाता। पर एक दिन उसके माँ ने डिसाइड किया कि घर छोड़ के वो चला जाएगा। उस दिन वो अच्छे से सज धज के लाल चुन्नी पहन के निकल ही रहा था, तभी ये उसके माँ के साथ झगड़ा कर लेता है। तभी उसकी माँ एक लाल चुन्नी से उसके हाथ और पैर बांध के वो निकल जाती है और फिर कभी भी लौट के नहीं आती। और ब्रह्मदत्त ने भी उसे ढूंढने की कोशिश नहीं किया। उसका बेटा अकेला घर पे ना रह जाए इसलिए जब वो बस चलाता था अपने बेटे को भी साथ लेके जाता था। पर उसके बेटे को मानो एक डिसऑर्डर हो जाता है। वो किसी सुंदर लड़की को देखता है तो उसे गुस्सा आ जाता है, उसे वो मारने लगता है। इन सब के चलते धीरे धीरे जब वो बड़ा होता है ब्रह्मदत्त इन सारे बिहेवियर से बहुत परेशान हो चुका था। इसलिए एक पेंट के कारखाने में जहां पर गाड़ी को भी मरम्मत होता है उधर मालिक को कुछ पैसे देख के अपने बेटे को काम में लगा देता है। पर उधर जब वो लाल कलर को देखता है फिर से उसका डिसऑर्डर सामने आने लगता है और वो थिनर का नशा करने लगता है। धीरे धीरे वो नशा इतना बढ़ जाता है कि लोगों के ऊपर वो हाथ भी छोड़ देता है। तब उसके बेटे को वो लोग निकाल भी देते, पर पैसा ब्रह्मदत्त ने मालिक को दिया था, इसलिए वो फिर दुकान में काम करने लगा। रात को वो बस चलाता था और सुबह इस दुकान पे काम करता था। रात को जब ब्रह्मदत्त बस चलाता था तब बिरजू भी बस में बैठता था और वो शिकार करने के लिए बैठता था। कोई लड़की अगर सुनसान जंगल एरिया में या कहीं सुनसान जगह पे उतर जाती थी उसके साथ वो भी उतर जाता था। फिर उस लड़कियों को पीछे से वो दबोचता था, उनका गला घोटता था, फिर उनका चेहरा खराब करता था, फिर लाल चुन्नी से उनके हाथ पैर बांध देता था। इसका ये एक डिसऑर्डर है। तभी एक ऑफिसर आता है और बोलता है मैडम आप टीवी देखो। तब टीवी में दिखा रहा था breaking news, tie and dye वाले केसेस पे 26 साल बाद उसका मेन किलर पकड़ा गया है। वो और कोई नहीं ब्रह्मदत्त होता है जो सब कुछ कंफ्यूज कर लेता है और अपने बेटे को बचा लेता है। फिर टेक्निकली बिरजू को ये लोग कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि उनके पास कोई एविडेंस नहीं था। फिर आर्या जाता है ब्रह्मदत्त के कन्फेशन लेने के लिए और उसे सारा फोटोज दिखाता है जिनकी मौतों के लिए बिरजू जिम्मेदार है। वो बोलता है एक लड़की है जो कॉलेज में पढ़ती थी, अपना घर चलाती थी, उसके माँ बाप नहीं थे, उसके दोनों बहनें भी थे, वो तेरे बेटे ने मार दिया। एक लड़की की शादी होने वाली थी, एक तो बच्ची थी, तू देख तू किसको बचा रहा है, अभी भी टाइम में सच बोल ले। ब्रह्मदत्त को बहुत तोड़ता है। ब्रह्मदत्त तब बोलता है मेरी बेटे की क्या गलती थी, आज देखो हॉस्पिटल बेड में पड़ा हुआ है, चल भी नहीं सकता, इतने सालों से वो हॉस्पिटलाइज है। आज से 26 साल पहले एक पुलिस ऑफिसर आया था कातिल को ढूंढने के लिए और वो मेरा बेटा का पीछा करता गया और उसे पकड़ लिया। हमको फिर से फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर ब्रह्मदत्त के घर में शौर्य उसे मार रहा होता है, उसका बेटा उसका गला घोटता है। तब शौर्य उसका पीछा करता है और पीछा करते करते एक कंस्ट्रक्शन एरिया में वो जा पहुंचते हैं। वो उसके लड़के बिरजू को बहुत मारता है और, और उसके मुंह से खून भी निकल आता है। तभी ब्रह्मदत्त आता है और पीछे से शौर्य के ऊपर हमला करता है। शौर्य तब नीचे बैठ जाता है और बोलता है तू किसे बचा रहा है, ये हैवान है, नौ लड़कियों का खून किया इसने। ब्रह्मदत्त बोलता है ना कोई सबूत है ना कोई गवाह, किसी ने भी नहीं देखा, आप मेरे बेटे को ऐसे ही मार रहे हो। शौर्य भी बोलता है तूने सही बोला, ये खूनी सिलसिला इधर रुकना चाहिए, कोई भी सबूत नहीं है, कोई भी गवाह नहीं है। तभी वो अपने जेब से गन निकालता है और बिरजू को पॉइंट आउट करता है। ब्रह्मदत्त को एक झटके से वो दूर फेंक देता है। तभी बिरजू फिसल के छत के कॉर्नर में झूल जाता है और उसका हाथ पकड़ लेता है शौर्य और बोलता है तू कन्फेस कर ले, तूने क्यों ये सब कुछ किया। और बिरजू तब मुस्कुराता रहता है, मानो उसको कोई पछतावा नहीं है, उसने सही किया जो किया। तब शौर्य को बहुत गुस्सा आता है और हाथ छोड़ देता है और वो सीधा नीचे गिर जाता है और बिरजू का बॉडी का नीचे का पोर्शन पूरा पैरालाइज्ड हो जाता है। शौर्य को ये भी पता चल जाता है कि वो बच गया है। फिर वो हॉस्पिटल भी जाता है, पर मैं बहुत उससे माफी मांगता हूँ, फिर वो नहीं सुनता। वो बोलता है मैं पुलिस स्टेशन जा रहा हूँ सब कुछ कन्फेस करने के लिए, तुझे भी करना पड़ेगा। पर मैं बोलता हूँ मेरा बेटा सिर्फ छत से गिर गया है, ना आपने उसे मारा ना उसने कुछ किया। फिर वो उधर से चले जाते हैं। आज इतने साल बाद क्यों सर इस केस को ओपन करा जा रहा है? तब आर्या बोलता है कौन था वो पुलिस ऑफिसर, और वो नाम बताता है इंस्पेक्टर शौर्य का। फिर आर्या पूछता है कि दिलबाग को क्यों मारा, पहले तो वो नहीं बता रहा था, फिर उसको बताना पड़ा। फिर से हम फ्लैशबैक में जाते हैं जिस दिन शौर्य पूछताछ करने के लिए आया था और उसे पुलिस ने गिरफ्तार करके ले गया। तब दिलबाग बोलता है मैंने देखा था उस दिन उस एरिया से आपका बेटा बिरजू बस में उठा था। तब मानो ब्रह्मदत्त उसके ऊपर चीख पड़ता है और बोलता है बिरजू पहले से ही बस में ही था, वो कहीं से उठा नहीं था। वो इतना बता के ही चुप हो जाता है, कुछ भी नहीं बोलता। तब आर्या उसे पीटने लगता है, तभी दूसरे पुलिस ऑफिसर आके उसको उधर से छुड़ा लेते हैं। तभी आर्या को लगता है दिलबाग को कुछ ना कुछ तो जरूर पता होगा। फिर आर्या और वामिका जाते हैं दिलबाग के पुराने घर में। उस घर में जाके उनको एक एविडेंस मिलता है जो कि एक हेयर क्लिप होता है। वो हेयर क्लिप और किसी की नहीं, शौर्य की गर्लफ्रेंड की होती है। फिर हमको उस दिन का सीन दिखाया जाता है, उस दिन में क्या हुआ था। उस दिन बिरजू ने शौर्य के गर्लफ्रेंड का पीछा किया था और उसको दबोचा था, उसको मार रहा होता है। तभी शौर्य के गर्लफ्रेंड अपने हेयर क्लिप निकाल के उसके ऊपर वार करती है और उस हेयर क्लिप के नुकीले हिस्से से उसके गले का थोड़ा सा पोर्शन कट जाता है। ये सब कुछ होते हुए दूर से दिलबाग देख रही होती है। जब वो उसके गर्लफ्रेंड को मार रहा होता है तभी उसके पापा उधर आ जाते हैं, तब तक वो मर चुकी थी। ब्रह्मदत्त तब अपने बेटे के पीछे चला जाता है और दिलबाग जाता है वो सबूत लेने के लिए, और वही सबूत से वो ब्लैकमेल कर रही थी ब्रह्मदत्त को पैसे के लिए। तभी ब्रह्मदत्त उसे मार देता है और यही प्रेस कॉन्फ्रेंस में वामिका बताती है। वो बोलती है असली कातिल ब्रह्मदत्त नहीं उसके बेटे हैं, क्योंकि लास्ट विक्टिम ने उसके ऊपर हमला किया था इस इयररिंग से, इसके ऊपर उसके खून लगे हुए हैं और ये केस भी सॉल्व हो जाता है। फिर आर्या और वामिका बाहर निकलती है और एक दूसरे के साथ बात करते हैं। तब वामिका आर्या के बारे में कुछ पूछती है कि अपब्रिंगिंग फैमिली के बारे में।
फिर हमको फ्लैशबैक दिखाया जाता है 1999 का। हम मसूरी में संजीवी विलेज में देखते हैं, जहां पर एक छोटा लड़का अपने भाई को बुला रहा होता है। उसका भाई पूरे घर में कहीं भी नहीं था। तभी वो नोटिस करता है कि एक छोटे से पैसेज में उसके भाई ने खुदकुशी कर लिया था। फिर हम प्रेजेंट डे में आर्या को देखते हैं, जो कि पुलिस ऑफिसर शौर्य के बारे में पूछने लगते हैं उनके ही बैचमेट से, क्योंकि ये उनके बैचमेट रह चुके हैं। पर ये बात घुमा देते ये बोल के कि एक अनऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर था, बहुत पैसा बरामद हुआ, इसलिए कोर्ट मार्शल हो गया, आगे का मुझे कुछ पता नहीं, तुम इसके बारे में क्यों पूछताछ कर रहे हो। पर आर्या के पास कुछ जवाब नहीं था, उधर से वो चला जाता है। तभी सीनियर ऑफिसर को आर्या के ऊपर थोड़ा शक होता है कि ये क्या जानता है शौर्य के बारे में। फिर से हमको फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जहाँ पर हम पुलिस रूम को देखते हैं, जहां पर बोला जा रहा था कि एक ट्रक को पकड़ा गया है जो कि सुल्तानिया का था। वो पकड़ा है बबलू बारूद ने और ये काम करता है धर्मवीर डबराल के लिए। सुल्तानिया और धर्मवीर के बीच बहुत तगड़ा राइवलरी है। सुल्तान के चंदन के ट्रक जब लूटे जाते हैं तब वो बदला लेने के लिए डबराल के कुछ आदमी को मरवा देता है एक शूटर के थ्रू। फिर डबराल बहुत गुस्से में है, पॉलिटिकल कनेक्शन का यूज कर रहा है उसको पकड़वाने के लिए कि कौन शूटर था, इसको हमको जल्द से जल्द पकड़ना पड़ेगा। तभी शौर्य पुराने फाइल्स खोलता है और वो ढूंढ निकालता है एक शूटर को जो कि अभी काम नहीं करता, पर उसको वो अच्छे से जानता है। वो शमशेरा होता है जो कि एक शार्प शूटर होता है, कोई भी सबूत नहीं छोड़ता। वो सुल्तानिया के लिए पहले काम किया करता था, पर उसकी बेटी होने के बाद ये सब कुछ काम उसने छोड़ दिया। सुल्तानिया से जाके शौर्य मिलता है और सुल्तानिया बताते हैं, मुझे पता है आप किस चीज के लिए मेरे पास आए हो, पर साहब मैंने बहुत पहले ये काम छोड़ दिया है। तब उसके बेटी से शौर्य मिलता है और उसके बेटी बोलती है, शौर्य अंकल मेरे पापा ने कुछ भी नहीं किया, वो पहले स्मगलिंग वगैरह किया करते थे, पर मर्डर वो कर ही नहीं सकते। शौर्य बोलता है कि तुम्हें इस बारे में किसने बताया? वो बोलता है कि छोटा सा शहर है, स्कूल में इसके बारे में बातचीत हो रहा था। फिर वो बोलती है कि मैंने आज पराठे बनाए हैं, आप खा के जाना अंकल। फिर वो तीनों बैठ के खाना खाता है और उनका कोई फोटो खींचता है। वो और कोई नहीं सुल्तानी का आदमी होता है। वो सुल्तानी से जाके बोलता है ये खबड़ी है, पुलिस के साथ मिला हुआ है, इसको ठिकाना लगाना पड़ेगा, और सुल्तानी भी हामी भर देता है। फिर हम प्रेजेंट टाइम में आर्या को देखते हैं जो कि मोहित कुल्लर नाम के एक आदमी से जाके मिलता है, क्योंकि उसके गवाही के वजह से ही शौर्य को कोर्ट मार्शल हुआ था। वो उससे जाके पूछता है कि शौर्य के बारे में तुम क्या जानते हो। वो बंदा पहले थोड़ा घबरा जाता है और बोलता है सर ये बहुत पुराना केस है, वो बहुत रिश्वत मांगते थे तो मैंने कंप्लेन कर दी, पर आपको तो बाकी का केस पता ही है, उनके केबिन से कितना पैसा बरामद हुआ। आर्या उधर से चला जाता है और सीधा वो बंदा कॉल कर देता है वही पुलिस ऑफिसर को जो कि शौर्य का बैचमेट होता है। वो बोलता है कि आपका ही ऑफिसर आया था आर्या, मुझसे पूछताछ कर रहा था, पर मैं वही बयान देता गया जो मैंने पंद्रह साल पहले दिया था। तब वो ऑफिसर बोलता है उसे कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए और मुझे बार बार फोन मत करना। फिर हम उस दिन रात को देखते हैं फिर से ग्यारह ग्यारह बजे कॉल कनेक्ट होता है और शौर्य और आर्या दोनों एक साथ बात करते हैं। तभी शौर्य आर्या से मदद मांगता है कि रिसेंटली बबलू बारूद वाले केस में बता सकते हो कि खूनी कौन है। आर्या बोलता है मुझे इस केस के बारे में कुछ भी नहीं पता, अगर आपको कुछ भी जानना हो और बीस सेकंड ही बचे हुए हैं। वो सिर्फ बोलता है कि हमारे पास सिर्फ एक टायर के मार्क्स एविडेंस है। तब आर्या बोलता है टायर के मार्क्स के आप सैंपल ले सकते हो। वो कुछ मेथड बता देता है जिस मेथड को यूज करके आप टायर के मार्क्स इजीली ले सकते हो, पर वो टेक्नोलॉजी उस टाइम ड्यूरेशन में एग्जिस्ट नहीं करते। तभी फोन कट जाता है। तभी शौर्य उस जगह जाता है और टायर के मार्क्स वही टेक्नोलॉजी से ले लेता है और उसे पता चलता है कि ये गाड़ी और किसी की नहीं शमशेरा का होता है। शमशेरा अपने बेटी के साथ पूजा में गया था। तभी सुल्तानिया के आदमी भी उसे पकड़ने के लिए गए थे और शौर्या भी। शौर्या फिर शमशेरा को देख लेता है और उसे पकड़ने के लिए भागता है। तब तक सुल्तानी का आदमी छुप चुका होता है। शौर्या फिर शमशेरा को बोलता है, तू कबूल कर ले, तूने ये सब कुछ किया है। तब तक उसकी बेटी आ जाती है और कोई तो स्नाइपर दूर से शमशेरा के ऊपर पॉइंट आउट करा हुआ था, वो गोली चलाता है और उसकी बेटी आगे आ जाती है और उसकी बेटी मर जाती है और शमशेरा को पंद्रह साल की जेल हो जाती है। आज हमको प्रेजेंट में दिखाया जाता है कि सुल्तानिया का बेटी एक रिहाब में है, वो उससे मिलने के लिए गए थे। सुल्तानिया अपने बेटी से बहुत प्यार करता है। वो बोलता है, बेटी मैं तुमको जल्दी घर लेके जाऊंगा, तुम ठीक हो जाओ। फिर उधर से हम देखते हैं पुलिस हेडक्वार्टर में, जहां पर फोन आता है और बोला जाता है कि सुल्तानिया का बेटी का किडनैप हो चुका है और आज ही पंद्रह साल पूरे होते हैं। शमशेरा जेल से बाहर निकालता है और बाहर निकलते ही वो सुल्तानिया की बेटी को किडनैप करता है। और आर्या ने ही पिछले ट्रांसमिशन में शौर्य से बात किया था इस केस के बारे में। वो जब फिर केस फाइल पढ़ता है उसे सब कुछ पता चल जाता है कि सुल्तानिया के लोग ने ही उसके ऊपर गोली चलाया और शमशेरी की बेटी मर गई। तो शमशेरा बदला लेने के लिए आज उसके बेटी को किडनैप कर रहा है और उसने जब पता भी किया कि शमशेरा जेल से छूट चुका है और सीसीटीवी फुटेज में भी मिल चुका है कि रिहाब से ही उसने उसको किडनैप कर लिया है और खुद का चेहरा भी दिखाया। फिर आर्या शमशेरा के जेल में जाता है देखने के लिए कि वो कैसा आदमी था। उसको तब पता चलता है कि वो पंद्रह सालों से बदले के आग में जल रहा होता है। उसको इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स वगैरह में बहुत इंटरेस्टेड था और वो सुल्तानी के बारे में दीवार में हमेशा लिखा करता था कि कैसे उसको वो मौत देगा। फिर रात के टाइम पर सुल्तानी के पास भी कॉल आ जाता है शमशेरा की कि तुम रात को इतने बजे इस लोकेशन पे पहुंच जाओ, तुमको मैं तुम्हारी बेटी लौटा दूंगा। और दूसरी जगह हम सुल्तानी के बेटी को देखते हैं जो कि एक फ्रीजर में बंद हुई थी। उसके शरीर मानो कांप रही थी और उसका फोन सामने पड़ा था जो कि डेड ऑलमोस्ट होने ही वाला था। उसी फोन से वो फोन कर देती है अपने पापा को और कॉल ट्रेस हो जाता है। फिर रात को उसके पापा जब उस लोकेशन पे जाते हैं, पुलिस भी उसको ट्रैक करते हैं और उस कॉल को भी। फिर सुल्तानी शमशेरा के सामने जाता है और वो गिड़गिड़ाता है, माफी मांगता है जो भी उसने किया, उसके बेटी को छोड़ने के लिए बोला उसने। वो बोलता है तेरी बेटी वही फ्रीजर पे है, जैसे मेरी बेटी को मारने के बाद डॉक्टर लोगों ने मॉर्चरी पे रख दिया, तेरी बेटी को मैं जीते जी रखना चाहता हूँ, जा अपने बेटी को बचा ले। तब तक नीचे पुलिस भी पहुंच चुकी थी। एक तरफ सुल्तानिया नीचे उतरता है, उस गाड़ी के सामने जाता है अपने बेटी को बचाने के लिए, दूसरी तरफ आर्या ऊपर जाता है शमशेरा को पकड़ने के लिए। तब शमशेरा बोलता है बहुत लेट हो चुका है, अब कुछ नहीं हो सकता, मैं तो पंद्रह साल से जिंदा लाश हूँ, आज मुझे मुक्ति मिल जाएगी। फिर हम वामिका को देखते हैं जो कि वैन खोल के एसी के लाइन को ऑफ करने की कोशिश करती है। तभी आर्य को याद आता है कि शमशेरा इलेक्ट्रॉनिक्स से बहुत खेलता है, मतलब उसने कोई ना कोई जुगाड़ तो गाड़ी में लगाया होगा। और वो भागते भागते नीचे जाता है और कोई भी छेड़खानी करने के लिए मना करता है, पर तब तक वामिका ने स्विच ऑफ कर दिया था और वो गाड़ी ब्लास्ट हो जाता है और आर्या उस ब्लास्ट के वजह से दूर आके गिरता है। और जब वो थोड़ा स्टेबल होता है वो देखता है कि वामिका नहीं रही और बहुत सारे पुलिस ऑफिसर भी, वो भी शौक में था। फिर कुछ दिन बीत जाते हैं और फिर से वही ट्रांसमिट होता है और ग्यारह ग्यारह बजने में वो दो वॉकी टॉकी एक साथ जुड़ जाते हैं। तभी आर्या शौर्य सर से एक मदद मांगते हैं और बोलते हैं कि वामिका को बचा लो। तभी शौर्य को भी पता चलता है कि 2016 में वामिका मर जाएगी, उसे उसको बचाना है। तभी शौर्य अपने फोन से वामिका को कॉल करते हैं और वामिका तब कॉल उठाती है और बोलती है हाँ सर बताइए, और वो टेलीफोनिक कॉल वॉकी टॉकी की मदद से आर्या भी सुनता है। तो दोस्तों इसी के साथ ग्यारह ग्यारह के पूरे एपिसोड्स के एक्सप्लेनेशन खत्म होते हैं। मुझे पता है टाइम जोन के वजह से आप लोगों को बहुत जगह समझने में प्रॉब्लम हुई होगी, पर मैंने मेरी बेस्ट कोशिश की कि आपको पूरी कहानी समझ में आए। आप लोगों को तीन टाइमलाइन समझना पड़ेगा, 1990, 2001 और 2016। इस टाइम जोन के अंदर बहुत लोग जिंदा होते हैं और अलग-अलग केसेस होते हैं। और लास्ट के टाइमलाइन में जो बैठा हुआ है 2016 आर्या, वो इंस्पेक्टर शौर्य से हर एक टाइम जोन पे बात कर रहा है। जब भी इंस्पेक्टर आर्या को मदद की जरूरत पड़ती है इंस्पेक्टर शौर्य को, तभी ये फोन कनेक्टेड होते हैं और दो टाइम जोन के बीच में ये एक लूप होल खुल जाता है। मुझे नहीं लगता इससे बेस्ट तरीके से आपको कोई समझा पाएगा। आई होप आपको पूरी सीरीज का एक्सप्लेनेशन देखने में मजा आया होगा। अगर मजा आता है तो वीडियो को लाइक करें, 1000 लाइक हम एक्सपेक्ट करते हैं। अच्छा सा एक कमेंट छोड़ दीजिए और हाँ, हमारे नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करिए। इसके बाद एक वीडियो प्ले होगा जो कि हमारा और एक फ्री सर्विस है। आप डिस्क्रिप्शन के पिन कमेंट के लिंक से ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो, जो कि टोटली फ्री है, आपको फायदा पहुंचाएगा। तब तक के लिए bye bye and see ya.
Hey guys, online shopping तो आप लोग करते ही होंगे, बट अगर वो शॉपिंग और भी ज़्यादा सस्ते में हो जाए, मैंने खुद ये रियलमी का हेयर ड्रायर ओनली 444 रुपीज़ में बुक किया है। इसी के साथ ही साथ इधर आपको smartphone, smart watch, TV, shoes, clothes बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में मिलेंगे, जो कि लिमिटेड टाइम के लिए आपकी फेवरेट शॉपिंग प्लेटफॉर्म पर आती है, वो हम आपको बताएंगे। सो, ज्वाइन करने के लिए प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कीजिए। रजिस्टर करने के बाद सर्च करें सेव पैसा, देन ये रहा ग्रुप। अब आप ज्वाइन हो जाइए और ग्रुप में ज़रूर एक्टिव रहिए लिमिटेड डील्स को ग्रैब करने के लिए। ये डिस्क्रिप्शन के लिंक से भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। सो, जल्दी ग्रुप ज्वाइन करें और ऑफर्स को ग्रैब करें।